ट्राफिक नियम का सकती से पालन करने को लीकर मोतिहारी SP ने बड़ी करवाई करती है ट्राफिक में सुधार को लीकर एक SI को अलग से इसकी जिम्यदारी भी दी गई है जिसका असर साफ देखा जा रहा है आम हो या खास सभी पर एक तरखी करवाई की जाए इसका लेकर आदेश भी जारी किया गया है इसी दोरान बिना हेलमेट के ट्रिपल लोडिंग जा रहे तीन कॉंस्टेबल का भी चलान काटा गया है एक वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आया जिसमें देखा जा सकता था की राजा बजार के पास एक बाइक सभार तीन कॉंस्टेबल सफर कर रहे है जिसके बाद बाइक सभार कॉंस्टेबल को 2000 रुपे का चलान काट दिया गया है बता देए ये पूरा मामला बलवा चौक का बताया जा रहा है जहां ट्रिपल लोडिंग में अपाची बाइक पर पुलिस वाले सवार थे और ट्राफिक की नियमों की धज्जी उड़ा कर बेसुध होकर बिना हेलमिट के तीनों घूमते दिखाए दे रहें बता दे कि इस वाइरल वीडियो में तीन पुलिस वाले एक अपाची बाइक पर सवार थी वाइरल वीडियो की पुष्टी गर ट्राफिक सर्जिट अधित प्रकाश ने दो हजार रुपे का चलान भी काट दिया है वहीं इस पूरे मामले पर सदर SP IPS राज ने कहा कि चाहे आम जन्ता हो या पुलिस के जवार या कोई पदधिकारी क्यों ना हो सभी पर बराबर की कारवाई की जाएगी अगर ट्राफिक नियमों का उलंगन करेंगे तो सभी का चलान काटा जाएगा सहरवाशियों से अपील है कि ट्राफिक नियम का पालन करें अगर आप उसका अनुपाल करेंगे तो शहर की ट्राफिक विवस्ता सुधर जाएगी और आप भी सुरक्षित रहेंगे लेकिन इन सम्मामलों के बीच जो वीडियो सामने आया है इससे साफ तोर पर एक सवाल उठता नजर आ रहा है कि जब कानून के रखवाले ही अंधे हो जाए जब कानून के रखवाले ही कानून की नियमों का पालन नहीं करें तो फिर आम आदमी क्या करेगा दर्श नियूस के लिए मोधिहारी से प्रशान्त कुमार की रिपोर्ट